सुनिए गाम मैं कहती हूँ कि हर एक महबबत बेवफा नहीं होती कि हर एक महबबत बेवफा नहीं होती सची महबब कभी खफा नहीं होती कि हर एक महबबत बेवफा नहीं होती सची महबब कभी खफा नहीं होती और गम ऐ जिन्दिगी का कितना भी eilाज कर लेना दोस्त, महबत से अच्छी कोई दवा नहीं होती गौर फरमाइएगा कि ये कहते हैं कि भरी दुपहरी को काली राद कर दिया इने महबत ने बरबात कर दिया ये कहते हैं ये कहते हैं तो तुम्हारा पाला किसी गलत से पड़ा है यारों, वरना हमें तो महबत ने आबात कर दिया। कि तू शोर है, गौर फर्माइएगा गहराई से, कि तू शोर है, मैं तेरा सुकू, तू इश्क है, मैं हूँ एक जुनू, कि तू शोर है, मैं तेरा सुकू, तू इश्क है, मैं हूँ एक जुनू, तू हवाओ सा अंबर मैं लहराता जा, मैं सबनम सी आकर के तुझ मैं गुलू, तू धूप है, मैं चाया सी हूँ, दरक्त तू तेरी साया सी हूँ, तू धूप है, मैं चाया सी हूँ, दरक्त तू तेरी साया सी हूँ, रंग तूने जो मुझ मैं है, इतने भरे, जैसे भवरों के बीच मैं फूलों सी हूँ, कि सुबहा तू शाम में ढलती हूई, जाम में बर्फ पिघलती हूई, इन नदियों के पानी सा है इश्क मेरा, अपनी ही धुन में निकलती हूई, एक लड़की जिसने बहुत सच्चा प्रेम किया था और अपने इस प्रेम को शादी की मंजल तक पहुँचाना चाहती है, तो हमारे समाज में क्या ताने मिलते हैं तो अपने एक सच्चा प्रेमी, मिलना आजकल बहुत मुश्किल है, आप सबको पता है, एक सच्चे प्रेमी से लेके समाज के तानों तक का बखान करते हुए कहती है, बहुत दर्द भरी है, थोड़ा सुनिएगा, कि प्रेम किया था हमने भी, मगर प्रेमी की जात नहीं देखी, कि प्रेम किया था हमने भी, मगर प्रेमी की जात नहीं देखी, जो उसमें देखी, फिर किसी और में वो बात नहीं देखी, वो निस्चल, निश्वार्थ, निस्काम भरी नजरों वाली, मैंने कहीं और ऐसी मुलाकात नहीं देखी, कि मैंने कहीं और ऐसी मुलाकात नहीं देखी और मैं द्रोपती सी लाचार हुई अगर कि मैं द्रोपती सी लाचार हुई अगर वो मा भारत रचा लेगा मैं बनी जो अभागन सीता वो भीतर का राम जगा लेगा उसका प्रेम ही सांसे मिरी विश्वास उसका है मिरी धड़कन कि उसका प्रेम ही सांसे मिरी विश्वास उसका है मिरी धड़कन और जो राधे को न समझ पाया वो जग क्या समझेगा मिरी तड़कन कि जो राधे को न समझ पाया वो जग क्या समझेगा मिरी तड़कन और इस पे विशेश गौर फर्माईएगा कि ऐसी लड़की को जो एक विजात प्रेम है या शादी करना चाहती है उसको समाज में क्या कहते हैं? जात भेत की खातिर मेरी प्रीत को मिथ्या बताया गया बच्चे किस जाती के होंगे? उन्हें कौन सा धर्म सिखाओगी? खुदिये विश्का प्याला पीकर उन्हें कौन सा अम्रत पिलाओगी? और पहर पहर कि खुदिये विश्का प्याला पीकर उन्हें कौन सा अम्रत पिलाओगी? पहर पहर और हर सहर हर शब में मुझे डराया गया विजात प्रेम एक गुनाह कहकर हर लम्हा मुझे तड़ पाया गया मेरे दर्द के किस्सों को कौन सुनेगा? मैं किसको सुनाओ? इस जग के धुनली आखों से मैं जात का पर्दा कैसे हटाओ? और अंतिन चार पंक्तियों में समाच से सवाल है कि इस रूड़ी की जंजीर तोड़ कर और कितनी कलिया घर छोड़ेंगी जो तोड़ ना पातीं इस बेड़ी को कितनी जोड़ी और दम तोड़ेंगी? कि इस रूड़ी की जंजीर तोड़ कर कितनी कलिया और घर छोड़ेंगी? जो तोड़ ना पातीं इस बेड़ी को कितनी जोड़े और दम तोड़ेंगी? आखिर! कि आखिर धर्म जात के फंदों में कब तक ये दुनिया उलजेगी? कब तक इस भीसन ज्वाला में यहाँ प को वहाँ ब्या देना हमने एक ही जात के हजारों बेमेल रिष्टों को कटगरे में खड़े देखा है